हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं करें इस कुंदन नहीं हमारी बेटी जुई का कदल किया है मनने से दो दिन पहले जुई का फोन आया था कह रही थी कि ओ किसी से भी शादी कर लेगी लेकिन कुंदन से अर्किस नहीं कि कि जो कुंदन याद हो बड़ा शातिर है आपको पता है उसने हमें बताए नहीं कि उसके और जुई के विच में टेंक्शन चल रही थी हमें क्राइम सीन पर कुंदन का बटवा में अर्कुनी जी तरह उसने भी ये एक गल्पी कि कतल करने से पहले कुंदन ने जुई का रेप किया था जुर्म कबल करने के बाद उसने हमें वो जगा भी दिखाई जहां पर उसने जुई के मोबाइल को फेका था वो मोबाइल हमने वरामत कर लिए हम पर कोई दबाव नहीं था और यह जात-पत की बाद कहां से बीच में आगे इन्वेस्टिगेशन ठीक वैसी हुई ह जैसे होनी चाहिए हम चाचसित दाखिल करने जा रहे है कुणन यहादव ही हत्या रहा है जुई द्याया की खास फ्रेंड प्रिया ने बयान भी दिया है कुंदन और जुही का ब्रेक अप हो चुका था जुई कुंदन से शादी नहीं करना चाहती थी उन दोनों का बैंक मे के साथ कुछ गलत हुआ है वो दर्वाजा नहीं खोल रही हमें एक बात बहुत अजीब लगी कि सिर्फ सामने का दर्वाजा ना खुल पाने की वज़े से इस कुंदन को कैसे पता चला कि जुही के साथ कुछ गलत हुआ है हमें तब भी यही लगा था कि जरूर कुंदन ने हमारा बेटा खुनी नहीं है, वो जुही से बहुत प्यार करता था, पुलिस वालों ने खुब पीटा है उसे, कुंदन जुही को मार ही नहीं सकता उने कोई जुन कबूल नहीं किया, हम इस अब रस्ती पसाये जा रहे है जुही दहिया के मर्डर के लिए कुंदन यादों की गिरफतारी में इस आदमी की खामूशी एहम रही थी ये उस मर्डर के बारे में जानता था, लेकिन किसी के सामने एक शब नहीं बोड़ा चुप रहा, जैसे कि आगे भी कई बार चुप रहने वाला था उन वार्दादों के बारे में, जो अब होने जा रही थी एक हमला होने वाला है, धनबाद जिले के कैरी गंज गाउं के गर में ये गाउं दोलकापुर से दूर नहीं है, जहां जुही दहिया का कतल हुआ था जो जी बाँ स्पादों काइस से जुआ के लाव भी थी ग पर भी करो नहीं है, धनी कि आले, जे भी को आएं इज nor आतारे जिरा एख भी 002 Ε17या था झाल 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 4 जून 2018 की रात हुए इस गातक हमले में रामानुज तिवारी उसकी पत्नी साधना तिवारी और छोटा बेटा कृष्णा तिवारी तीनों मारे गए रामानुज और साधना का बड़ा बेटा दरपन गंबीर रूप से गाल हुआ था पर सासे चल रही थी झाल रही वे प्रसे प्रसे की चाल इसे एक रही आए है जादे को प्रने का अई यह क्रिष्णा है, छोटा बेटा, यह हमारी साधनावादी और यह रामानज भईया प्सितने हते हैं नेखाओ लेकाओ भीजो यह निच्छे सभाल दिलाओ आओ उपर लेकाओ उपर लेकाओ रामानुज का किराने का दुकान था साव हर रोज दुकान खोलने से पहले हमारे यहां आता था और अम्मा से मिलकर जाता था आज जब मिलने नहीं आया तो हमने देखने के लिए योगेश को भेजा था साव साव हमने बहुत देर तक दरवाजा खट खटाया किसी ने नी खोला फिर देखा पीछे के दरवाजा खुला हुआ था अंदर आकर देखा तो हर जगे खुण और यह चार उल पड़े हुए थे पुर्शोतमों जोगेश तुम दोनों बाई एक साथ रहते और रामणों यहां पर एक रखेला रहता था था हमारा घर बस बगल वाला है साब रामानुज ने यह वाला खरीदा और यहीं से अपनी कर लिया हमको तो नहीं पता साधना घर पर क्या क्या रखे की साली नी को पता हो साइट मैडम यहां पर बहुत सारा नगद और गहना रहता था तुम्हें कैसे पता शाली हम और साधना मिलकर गाउं की ओर्तों के लिए ग्रूप चलाते हैं कौन साधन जैसा अगर गाउं की को लोन की जरूरत हो तो फिर वो गहना गिर्वी रखकर लोन ले सकते हैं और सूच समेद लोटाना भी पड़ता है पिछले एक साल से साधना हमारी अध्यक्षा थी नगद से आई वी सारी किष्टे वही रखती थी मैडम यह नगद और गहने मिला कर कितना हुआ होगा गहन साधना के बदन पर हमें सब बहुत गयनी होते थे लेकिन अब कुछ नहीं है मंगल सुत्र कंगन जुनके सब गायब है शाली यह नगद कितना होगा हमारा गुरूप का तो कुछ मिला कर तीन लाक होगा और उसका खुद का कितना हो हम नहीं बता से कर दो कितना हुआ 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 है सार यह बीसी घर के कमपाउंट से मिला है पता करो यह गर किसका है सार यह इनका घर है क्या काम चल रहा है बढ़ा ही का काम चल रहा है पुछ कुर्सियां है मेज है और कालमीर यह हतोड़ा और यह कटर अपके मिस्त्री का है पता नहीं साब उसी से पूछना पड़े जा रामानुच तिवारी उसकी पतनी साधना और उसके छोटे बैटे कृष्णा इन तीनों के मुर्डर के मुखे संदिक्थ हमारे सामने थे रामानुच का बड़ा भाई पुर्शोतम और छोटा भाई योगेश चार जून दोहजार अठारा की रात को हुई स्टेपल मुर्डर केस का क्या दो साल पहले हुए जूही दहिया रेप और मुर्डर केस से कोई तालुख था यह हमें उस वक तो नहीं पता था पर तालुख था जरूर और वो भी काफी गहरा क म् किह जरा कह रहात समय है तुमारे फिंगर पिंगर्प्रिंट से ही, कुंगण हम नहीं देंगे हम कोई च identifies नहीं दे रहे ुम्हें कोट्क्य ओर्डर है अपलोग कमारे फिंगर्पिंट जाके थे जुएकिसारे करवे चाब देंगे और हमारे कि जूटे सबूती करणा करेंगे उम्हें प्रिंट तो देने होंगे कुंदा और अगर नहीं दे तो हम उगलिया तोड़ कर भी प्रिंट में करवा लेंगे आप कुछो करना है कर लीजे हम अपने फिंगर पिंगर पिंट्स नहीं देंगे कुल मिलाकर पंद्रह टांके लगे हैं कंकर्शन काफी गहरा है यह वाला जो हिस्सा है यह तो अंदर चला गया लगकर लगी है कि उसके बाएं यांक बच गई खत्रे से बाहर हैं पिलाल के लिए तो हाँ मगर आपसे बाच चित करने के लिए दो तीन दिन लगेंगे यह बच्चा क्रिशना और इसके पिता रामानुज दर्पन की तरह लगी नहीं थे किसी हेवी औबजेक्ट से वार हुआ है दोनों के सिर्पे दो दो बार हमें क्राइम सीन से एक हाथोड़ा मिला जिस पर खून के निशान थे अथाओरे से वार की पॉसिबिलिटी है यह और साधना इसके सर पर भी तीन बार हुआ है दोक्टर जिस हालत में यह मिली तो यूर करेक्ट रेप हुआ है रेप कतल के पहले हुआ होगा या बाद में यह कहना ज़रा मुश्किल इसके हाथों पर खासकर इसके नाखूनों में जड़ब की कोई निशानी नहीं मिली हो सकता है कि रेप के वक्ती होश्म नहीं हो दरपन का मामा जगदी शाय हुआ है वो दरपन के साथ ही रहेगा हमारे दो कॉंस्टेबल भी 24 गंटे दरपन की प्रोडिक्शन के लिए यह मौजूद रहेंगे क्योंकि शायद दरपन ने हत्यारे को देखा होगा मंशिडाल तेरे ही है नहीं जी हाँ वो उस्तुत्तम भाही के घर पे काम चल रहा है नहीं काम करने के बाद और जार भाही पर स्वड़ थे है तेरे नहाजारों में से इस थोड़े से टीन कंव कर आड बचाए हम्ने सुला उस्तुत्य भाही ने बताया और क्या क्या बताया पुलस कुने पैसे दो दी काम कि अज़ा भी ज़ाए नहीं है नाटक मत कर बोल जल्दी कितने को सोदा किया अकेले मारा तुने हम सच कहा रहा है मैंदे कुछ भी नहीं किया ज़ता भी नहीं है इस पारे अर्णानुज अमारा छोटा भाई था और हमारे बड़े भाहिया थे अथोड़ा मेरे घर के पीछे मिल तो कहना क्या चाहते है दो हपते सही घर में कारपेंटरी का काम चल रहा है उसी का अजार रहा होगा और खुद के भाई और उसके परिवार को खतम कर दें ऐसे वहशी नहीं है हम लो और उतने बेवकूब भी नहीं कि अपने घर पर बड़े ओजारों को इस्तमाल करें और चुपाने के बाजाए अपने घर के पीछे फेग दें और जारों के साथ साथ बंसी लाल का भी इस्तेमाल किया होगा तुम लोगों कितने पैसे दियो से वह कुछ भी नहीं पता है मैं तो रात बर कहां था दिवाकर सच सच बता कहा था प्रसांत की घरते भाईया पी रहे तुम पुरा रात वहाँ था सच बोल रहा है जूट क्यों बोलेंगा भी या वहीं सो गए थे जब सुबा वापस आय तो पता चला इस कांड का यह ले कलपना दीस हजार है चह मैंने बाद तु पच्चस लोटाईगा और यहां दस पड़त पर साधना दीदी पिंकी से तो आपने चार हजार उपे सूद लिया था तो फिर हम से पांच कियो वह पिछले साल था कलपना अब तुने पांच हजार जमा किये थे उसका ब्या को तुने हैं थोड़ी-थोड़ी बड़त होती रएगी यह हमारे पांच हजार ओर इन्हें खाते में जमा कर लीजे हमारे पती के पिछले 6 महिने के पैसे जो बकाया थे वही दिये आज फैक्क्री में उसी में से 5,000 जमा किये हमने हम पैसे की बात नहीं कर रहें लालिता क्या? क्या बोलना चाहती हो तो? तेरा मुझ ना तेरे पती तक ही रख हमारे पती पर मारनी की कोशिश की ना तो बहुत बुरा होगा बता रहे हैं हम हमारे भी सुर्मा गाओं में गूमते रहते और खबर रखते हैं क्या कैसे मटकती रहती है तू उनके दुकान पर अरे कैसी हो लालिता? महीने में कई बार राशन भरी जा रही है तेरे घर में ऐसी भी भूग किसे लगती है तेरे घर पे अपनी गंदी जबान पे लगाम दो साधना तो अपनी गंदी हरकतों को लगाम दे पहले ये कोई पहली बार चेतावनी नहीं दे रही हुँ तुझे लेकिन कुट्या की दूम है किसी दीन ही होती है क्या अनाप्शनाप बोले अरी भावी? अनाप्शनाप कर रही है तेरी ये भावी विजो तेरी लडिता भावी है ना कोई दूद की दूली नहीं है इसने तेरी धनिराम भया से शादी इसलिए की है ताकि सालों की अधूरी क्वाइश पूरी कर सके, मेरे पती को वश्मे करने की. यह! दिवाकर! साधना, तुम्हारी शकी दिमाग का कोई इलाज नहीं है. लेकिन यह मज़ सोचना कि तुम जो भी गंदबक्ती रोगी, हम सब चिपचा बैटके सुन्ते रहेंगे. तुम्हारी तुही जाने, लेकिन इसका कोई इलाज नहीं है. और दिवाकर, आइंदा हम पर हाथ उठाने से पहले, अपने भावी को भटकने से रोख. लगता है तेरे भाईयों तुह संभलती नहीं है. चल चल दिवाकर, जाने दे, यह तो भौकती रहेंगी. आखेर, दाओ, जॉप को आफेरे नहीं हम आपो को मिलने से रोकने वालर है। हमारा भाण भाईया भी है, नहीं वह दो तो है तुम को हैं। हम रोकेंगे नहीं किजेया, कर दिया हम दो के दूना करने हैं। देखे, आप लोग यहां शोर मत किजे, आउस्पिटल है, बच्चा अंदर सो रहा है, इसको यहां रुकने का हक इसने दिया है, साब, हम एक बार अपने ही बच्चे से मिल नहीं सकते हैं, फिलाल बच्चे से मिलने की किसी को भी एजाद अतनी है, और वैसे बच्चा सो रहा ह मिलके क्या करेंगे, गायल है वच्चा, जगदीश, अगर बच्चे को गलत पत्ती पढ़ाने की कोशिच भी किये न, तो हमसे बुरा कोई नहीं होगा, इसका मतलब तुम लोगे दिल में खोट है, जीया जी के सरपट कितना नाचे हो ना, तुम लोग हमको सम मालूम है, और हमारे तीनों बेटों में जमीन को लेके अन्बन पी साहिब, लेकिन खूम तो एक ही धाना, आप लोग को धंका चान भी नहीं कर रहें, बस यहीं यहीं डूंड रहें, अध्या में इस्तमाल किया गया हतोड़ा आपके घर के पीछे से ही बरामादू है मलतीजी, पर अब त ऑचे कृस्णा धरपन के साथ सूबसाम साथ खेलते थे, एक साथ सब स्कूल जाते थे, यह नहीं बताया आपको गावालों ने, सब बताया, हमें यह भी बताया कि रामानों जिहां सिर्फ और सिर्फ अपनी माह से मिलने आता था, हमें यह भी बताया कि गाओं के लेडिज और देवर योगेश अब कि मजले देवर रामन उससे बात तक नहीं करते थे देखिए अनबन अपनी जगह है और कून का रिष्टा अपनी जगह अब कैसे सोच सकते कि इस वज़े से हम लोगों ने उन तीनों को मारा होगा चारों को प्लैन तो पूरी परवार का सफाय करने का दर लेकिं दरपन बच्किया और इस बात की पूरी संभावना है दरपन ने कातिल का चैहा देखा बंसिलाल पानी पीले पीले अगर सच कूल के सजा काटेगा ना तो सजा सुकून से कटेगी और हो सकता है अदालत तुम्हारी सजा कुछ कम भी करते चुप चुप फिर रुए ना इस बार सच में रूला देंगे डंडे से बल्बन से साफ चार तारिख की शाफ अपना दिन भर का काम करने के बाद अपना सामा निकठा किये और पुर्शोत तंभाई के घर पर रख दिये और फिर हम तो अपने घर चले गए दे ताब हमें तो सुबह में पता चला कि वहाँ पर ये फून पर आखरी मौका दे रहा हूँ बोल रख भेश ने तुम्हे इसकाम के लिए कितने पैसे दी साब हम तो फंदेर सौ रुपएवे ने काम करते हैं साब यह हमारी मस्दूर ही वहाँ पर तो महस पंदरा सो के लिए तुमने तीन लाशें भीचा दी बलात कार कियी है मैं साब हमने किसी के साथ कुँद भी नहीं कि क्या आपको लगता है कि दरपन आपका या मेरा नाम लेगा कि अधिवाकत भाईया वो दरपन उसने हमें दो चार बार अपनी मा के साथ जगडते हो देखा था और तुमको डरे को तुम्हारा नाम लेगा तब तुम्हें सच में सब कुछ किया है साना से बद्ला लेने के लिए पेड़ा बिलकुल ही दर्द नहीं होगा अब डरे नहीं अब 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 ममी का है क्रिष्ना का है दर्द की हालत अभी भी खासता थी और वो बहुत जल्टीक होने वाला था और वो खुद हमें बताने वाला था कि उस रात उन पर हमला किस ने किया था और उसे अब तक बताया नहीं गया था कि उसका पूरा परिवार माबाप और छोटा भाई इस हमले में मारे गए थे कुछ लोग डरे हुए थे के दर्पन कहीं उनका नाम ना ले लिए शायद हत्यारे ने कभी सोचा ही नहीं था कि दर्पन बच जाएगा खेतों के बटवारे ने भाईयों को बांटा था पर यह खेत की अन्बन तो छे साल पुरानी थी इससे तीन होंगे और वो भी बराबर बराबर रामानज भाईया ऐसा कैसे हो सकता है आपका घर खेती की आमदनी से नहीं चलता है देखो रामानज हम और योगेश सिर्फ खेती करना जानते हैं और हमारा कोई अलग से धंदा नहीं है न तुम्हारी तरह लेकिन भाईया किरानी की दुकान हमने अपनी महनत से बनाई है आप से या बाबुजी से अलग से पैसा नहीं लिया था हमने तो साधना हम सब खुस है उसके लिए और भगवान से प्रातना करेंगे कि चार दुकाने और बनाओ पर थेती तो आम समाजदारी और दिलदारी की है एक हो रामानेच समाजदारी तो इसी बात में है कि वह जमीन हम दोनों किसानों को मिलना चाहिए कि उसी जमीन पे हम दोनों भाई मिलकर हल चलाते हैं अमरे हिस्से की जमीन पे हम अल चलाए या जिमा हमारा है बहिया और अमा बस अब और बह तो भी रहोगी कि कुछ बोलोगी भी अरे हमारा तो ये कहना है बटवारा काहे करतो तीनो भाई मिलके खेती बाड़ी करो और जो आमदनी होवे उसको बाट लो तो वही तो हम कह रहे हैं जमीन के तीन हिस्से कर लेते हैं सब अपना अपना हिस्सा संबले बस ये पहले हमारे को अलग किया अफ़ेत का बटवार हा रहा है मतलब बूरे परिवार को तोड रहा है ये देखो अमा ये पुरसोतम बही और ये योगेस ये दोनों मिलके हमें ठग रहे हैं ए ठग रहे हैं हम तुमको ठग रहें अरे तो सची तो टो गह रहे हैं भईया हमने हिस्साम से छीन कर दो अजय है अची अची है अची जा बदा दिये रहां वाद कर पाया गां कि अच्छ पता है इसने अच्छ बटा बहुत अर्द होरह जिसने आपको अधर दिया ना और आपके घरवलन को मारा उसे हम छोड़ेंगे नहीं, जेल में बंद करेंगे, अब चाहते हो ना, तो उसे हम जेल में बंद कर देंगे, अब ने देखा था वो कौन है, जेहरा देखा था उसकों, आपने देखा था वो कौन था, कौन था? बड़े, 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 आपके पर शोटम था हो जी? बड़े, इस पर शोटम को ठाव, डंडा करते हैं था, ठाव इस, अराम से ब्रेक नहीं मार सकते हो जी, अरे बढ़े, आराम से ही तो ब्रेक मारी है, बैटते बग्स बोले थे ना समहाल के चलाने के लिए, जैनानी पेट से नहै, अरे बढ़े, कितना तो आराम, आराम से ल कराएं हमें आराम से लाएं। हमर आराम से लाएं। अब एक अब हमारी बाद सुन लिजए सब आप ये दोनों MA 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 M or बच्चे का कान भर दिये हम साफ और दरपन thank the hetosb बनार कैन आग लगाया अब लगाया है और बच्चे-का जो हालत हैं आप घर दरपन्य में सबसा अथ ओण उसने तुमारे हाथ में हात ओडा देखा उसे मारने से पहले. हम कह रहे हैं, पट्टी पढ़ाया गया है, Saab. हम अपने भाई को खुद के भाई को मारेंगे. और उसके बीवी बच्चे को भी मारेंगे. खलत वैम ही है, Saab आपको. कुए थोप्सिया को मारेंगे अपनी मंगता को जिसें जाम से ज्यादा प्यार करते थे सरिए शादी करने वाले थे हुए निसाहाद vil जरकत्त करेंगे? करेंगे! करेंगे! तरपन ने बस के दिया और आपने अपने पती को अपरादी समझ लिया अरे चार्ज जून की रात को तो पुरुषोत्तम भाईय कही निकले ही नहीं वो तो घर पर सोय हुए थे वो घर पर ही थे आप पोलो तो हुआ पही भी लिख कर दे सकते हैं जहां बोलो माँ खड़े रहकर कह सकते हैं देखिये पुरुषोत्तम ने अगर कुछ किया नहीं है तो आप लोगों को डरने का कारण नहीं है डरने का कारण कैसे नहीं है मैडम आप लोग तो लौक अप में बिठा कर डरा धमका कर वही कबूल करवाएंगे जो इसने किया नहीं हो सर पर मड़ देंगे उनके जबर्दस्ती कहानी बना देंगे कि उन्हों नहीं सब कुछ किया है पुरुषोत्तम से केवल पूछ ताथ चल रही है हमने उसे मुझरिम मुकरर नहीं किया और नहीं यह हमारा काम है लेकिन दरपन ने केवल हम से नहीं, अपने मामा और मामी से भी यही काहा है कि जिसने वार किया वो पुर्शोत्तम ही था जब हतोड़ा से वार हुआ, सब लोग सो रहे थे, फिर दरपन ने हमारा शकल कैसे देख लिया आपको दिखाई नहीं दे रहा है साब, दरपन दवाव में आकर जूट भोल रहा है तो तुम जानते हो, सब सो रहे थे, कैसे सो रहे थे, कौन देख सकता है, कौन नहीं देख सकता है पुर्शोतम तेवारी, हम सिर्फ दरपन के बियान के आधर पर तुम पर शक्क नि करें, हमें तो पहले से ही… आप लोगों को कभी हम पर शक्क हुआ ही नहीं, सिधा विश्वास हो गया, कि ये सब हमने ही किया है, इसलिए तो तहकिकात करने के वज़ा है, आप लोग सिधा फैसला पर पहुच गए, दरपन के पास जूट बोलने के कोई वज़ा नहीं है, और हमारे पास कतल करने का कोई वज़ा नहीं है साब, छे साल पहले खेत का बटवारा हो चुका है, तीन बराबर बराबर हिस्सा हुआ था साब, जैसा रामानुच चाहता था, अब उसी को मार कर, वो जमीन हमारा कैसे हो जाएगा, वो तो दरपन को जाएगा ना साब, वो तो अब जाएगा ना, क्योंकि सगे भाई की बीवी के साथ बलातकार करना, कितना भद्दा इल्जाम लगा रहे हैं आप हम पर, अरेस्ट करके, पर हिसाब, बचकाने में दरपन कुछ बोल दिया, उसको सच मानकर आप केस बंद कर देंगे, जबकि असली मुझरीम, असली कातिन अराम से बाहर घुम रहा ह होगा, इसका अंदाज़ा भी है अब तो, हमने जुही को नहीं मारा है, और यही हकीकत है, यही सच है, लेकिन आपनी तो मन बना लिया है, हमें गुनिगार साबित करने का, तोर्चर से आप हमारे शरीड को तोड़ सकते हैं, लेकिन हमें नहीं, कभी नहीं, और आप हमें ग कुन किया है, अपनी सगी बहन के सब्सक्राइब, तुझे कोई बिजली का जटका बटका नहीं दे जारा है, समझा, इसे ब्रेन मैपिंग बोलते है, मशीन बताएगी कि तू कितना चल्च बोल रहा है, तेरे भेजे में जाकर सच्चाई पता करेगी, बेचलो इसे, सच्च हमको दरपन से अकेले में बात कर ले ने दीचे, बच्चा है, बहग गया होगा, इस पुछोतम तेवारी के खलाफ हमारे पास कुछ ठोस होना जाहिए, इस दरपन का स्टेटमन कुछ ठोस नहीं लगता, तुम्हें भी लगता है, उसे पट्टी पड़ाएगी है, उसका ब् सर वो पांडे, सर जी दरपन के मामा और मामी जो है ना, वो दरपन से बार बार ये कह जा रहे थे कि ताव पुर्शतम और चाचा योगिश की मिली बगता है, इस मामा जगदीश का कोई नेजी मतलब है, सब नहीं, सर जी ये तो नहीं बता सकता, लेकिन देखे ना, अभी बच्चा है 11 साल का और 6 साल पुराने जमीन की मसले की बात को उसके मामा ममी बार बार और थोड़ा मारे जा रहे थे, तो तब से मुझे ऐसा लग रहा है कि बच्चे ने भी अपने दिमाग में कहीं ने कहीं एक तस्वीर सी बना ली हो, कि उसके ताव और उसके चाचा ने माबाप और उसके भाई की अत्या कर दी है, उपर से रामानुज के घर से जो ग्याने चोरी हुए और साधना के लेडिस फंड से जो कैस चोरी हुआ, वो भी पुटशतम के घर के पीछे नहीं मिला, तो तुम्हें लगता है कि उस एक हथोड़े को आधार बना कर, हाम ने अ क्या सकते हैं, दुंदली है, हो सकता है कि ऐसे दिमाग को एक तस्वीर दिखाएगा है, किसी पुरानी दुश्मनी के तस्वीर, जो बार-बार दिखाएगा है, जिसके चलते बच्चे के ऐसे दिमाग ने उस तस्वीर को सच मान लिया, ऐसी गलती हम नहीं कर सकते, कि हम उस उसकी देखी हुई तस्वीर को बिना सुबूत के सच मान बढ़े और उस तस्वीर पर अपने केस का फ्रेम चड़ा कर इस के मुख्य संदिक्द को गुनेगार मान बढ़े और केल्ट ठोक कर दीवार पटांग दे हमारी बाद सही है नेरश लेकिन हमारे स्टेपल मुर्डर और रेप केस के असली तस्वीर कॉन सी हो सकती है सर इस केस में एक नया एंगल उबर कर आया है साधना के पडोसन शालनी नेगी ने फोन किया था वो साधना की लेडीज ग्रूप के मेंबर भी है उसने तो एक नहीं बात बताई कोई नया अंगल बन रहा है यस सर माडम, हम सब ग्रूप की आरते बैटकर चुराय होए जेवर और नगत का अनुमान लगा रहे थे बैटकर सोच रहे थे कि अरपाई कैसे की जाए तब ही ये बात सामने आए लेकिन शालनी क्या ललिता और साधना के हस्बन रामन उचके बीच वाकई कुछ चकर था वो हम कैसे बता सकते है मैडम हमको क्या मालूम हाद एक नेक बास जरूर है ललिता के देवर दिवाकर और साधना के भी जगड़े जरूर हुए थे और जब ये सब कांद हुआ तब नलिता बहुत डरी हुई थी मानो कि उसकी घर पे ही कुछ हुआ हो उसके पती धनिराम और देवर दिवाकर ने मिलके ही कुछ किया हो सब लोगों को ऐसा लगता है शक है मतलब अचानक से इस टिपल मर्डर और रेट केस की एक अलगी तस्वीर उबराई पर क्या ये तस्वीर गुनेगार और उसके असली मकसद के फ्रेम में सही बैटने वाली थी ये हमें पता करना थी हर केस में पीडित और संदिक दोनों के इर्थगिर्द एक वर्णन एक निरेटिव एक कहानी की तस्वीर उबरती है कुछ तस्वीरे इतनी साफ नजर आती है कि संदिक जाहर तोर पर गुनेगार मालम होता है पर जब एक से ज़्यादा तस्वीरे बनने लगती तब ये सवाल उठता है कि इन में से कौन सी तस्वीर गौनेगार और उसके मकसद के फ्रेमें फिट पैट दी हम भी मानते हैं कि हमारी पतने ललता और राबानुज की बिच गरीब करिस्ता था और इसी को लेकर ललता और साथना के बीच अनबन थी उस समय तक हमको भी इस बात का डर था कि कहीं हमारा छोटा भाई दिवाकर ने गुस्से में कुछ कर तो नहीं दिया यह कहां हमको नहीं पती इस साथना तो हमेशा अरोप लागाती थी कि उसके पती राबानुज ने जान बुचकर ललता को हमसे साधी करवाया थी तकि वो दोनों पडोसी बन सके और उनके भी जो भी चल रहा था वो सब चलता रहे दनीरा मैं तुम से सीधा सवाल पूछ क्या ये हत्या हैं और बलतकर तुमारे भाई दिवा करने की तू अपने दोस्त प्रशान के साथ पीने बेटा था जी सर और वहां से तू अपने घर के लिए कपने कला था रात एक बज़े तक पी रहे थी सर फिर सो गया और सुबा उटकर दिवा कर अपने घर चला गया कुछ साड़े साथ बजे के असपास और कॉन-कॉन है तरे गर में कोई निया साब मैं अकिला ही रहता हूँ को सकता है तेरे सोने के बाद दिवा कर ओड़कर कांड कर आया हूँ तुझे तो पता नहीं चलता ना वो साब पता चलता या नहीं चलता प्रेशांद नहीं पता चलता साब हमें गुसा बहुता साथ ना भावी पर वो हमारी ललिता भावी के बारे में बहुत फाल्त बोलती थी और हमारे भाईया वो कभी कुछ नहीं बोलते थी रशांद के साथ पीने के बाद तू रात को रामनोच के घर गया कतल के इरादे से तुझे क्या मालूम था भेले से की हतोड़ा तुझे पुट्शतम के घर से मिलेगा या हतोड़ा इत्तफाकन तुझे वामिल के है सर जब हमने साधना भावी की लाश को देखा हमिल गए थे हमें बहुत गुस्ता था हूं हमने सबक भी सिखाना चाते थे बहुत भैंकर ख्यालाते थे मन में की कुछ कर रहे हैं लेकिन सर जब उन्हें इस खालत में देखा और जब महलूम चला कि उनके साथ क्या हुआ था बहुत बुरा लगा साफ हम डर गैसे सर हमने कभी भी अपने मन में भी उनके लिए ऐसा नहीं चाहा था और एसास हो की सर अपे वो दिवा कर यह जो ते रंतारातां की आवाज है इसको अपने अंदर ही दबा कर रख और फड़ावट बोल कि यह तीनों कत्र और साध्रा का रेव तू नहीं किया है न जब सब लोग कहने लगे कि दरपन जिंदा है तब हम तर गए थे हमें लगा कि कहीं वो हमारा नाम ना बोल तो अदलब दरपन को तेरा ही नाम लेना चीए था नहीं सर हमने कुछ कहीं नहीं तो हमारा नाम कि लेता है उन्टो सारी रात प्रसांद के गर सोई पड़े था जब उठे घर आए ता पता चला कि क्या हुआ है तो चितना जूट बोलेगा उतना बुरा पिठेगा सार अम जूट नहीं बोलेगा हमने कुछ भी नहीं किया सार प्याइश और जेवर कहां रखे हैं जेवर तो बेस दी होंगे अब तक पहले तो सिर्फ हमारे लेडीज ग्रूप में यह अफवा थी कि हमीने सब करवाय है अब आप भी तो जो पहले दिन से पता है कि यह काम तेरे देवर दिवाकर का है पता नहीं था बस डर था जैसे हमारी पती को भी था मैडम हम साफ कह रहे हैं दिवाकर ऐसा करी नहीं सकता और ऐसा करने का कोई कारण भी नहीं था क्यों अफेर नहीं था तेरा रामानुच के साथ सिर्फ मैडम कोई आग नहीं थी बेना धुए के भी आग होती है लडिता जब रिष्टे चुपके निभाय जाते हैं हमने कुछ नहीं चुपाया मैडम हम जूट नहीं बोल रहे हैं हम रामनुज को पहले से पसंद करते थे उसकी और हमारी शादी होने के काफी पहले से लेकिन उसने आगे होकर कभी इस बात का इजहार नहीं किया हम भी चुप रहे हैं बस फिर किस्मत ने हमें एक बार फिर से यहां मिला दिया यह जो किस्मत का नाम ले रही हो वो साजिश थी क्या रामनुजी लाय था ना तुम्हारे लिए रिष्टा धनिराम का हा मैडम लेकिन उसका आवा मकसद नहीं था वो तो हम ही खुश हो गए थे कि रामन उचके पडोस में रहेंगे उसे रोज देख सकेंगे उसे बात कर सकेंगे हम कसम खा के कहते हैं मैडम हमारे बीच कोई नाजायस छुपाने जैसा रिष्टा नहीं था पर साधना को यह बात कभी समझ ही नहीं आ इस केस की हकीकत यहीं कहीं चुपी हुई थी शालिनी नेगी के घर के आसपास और इस हकीकत तक पहुचने में अभी देर थी दिवाकर के खिलाफ हमें ऐसा कुछ भी नहीं मिला जो सैंगल को आगे बढ़ा था ठीक उसी तरह पुरशोतम के खिलाफ भी हमारे हाथ कुछ नह इस केस की तहकीकात के दौरान हमारा ध्यान हमारे ही जिले धनबात के ओशी गाउं में हुए केस पर लाया गया इस केस की डिटेल्स हमें हमारे डिवीजिनल हेड़कोर्टर्स ने थे जैन सर जैन अर्विन तुमारे केरी गंज केस का क्या स्टेटर्स है तुर ट्रिपल मुडर और रेप केस हाँ वही तिवारी फैमिली सर दो संदिकत है पहला है विक्टिम रामानुच का बड़ा भाई परशोतम और दूसरा उसका पड़ोसी दिवाकर पर सर सच कहूं तो द एक निउस्पेपर रिपोर्ट आई है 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 एडलाइन है क्या कैरी गंज कांट की केस फाइल कोशी गाउन डवल मुडर केस की तरह धूल चाटेगी कोशी गाउन डवल मुडर केस हाँ 2017 का केस है एक जवान लड़की और उसकी मा को उनके घर के अंदर कतल कर दिया गया थ जुलाई 2017 में दनबाद जिले के कोशी गाउं में निर्मला मातो को उसके घर में मार डाला गया वार उसके सर पर किया गया था साथ ही उसकी बेटी कशिश महतो को मारा गया और उसका बलाद कर भी किया गया देखो इस न्यूस्पेपर आर्टिल ने तुम्हारे और इस अंसुल्जे कोशी गाउं डबल मडर केस के बीच में कुछ समानताएं हाइलाइट की है कि दोनों हत्या और रेप केस थे और दोनों अंसुल्जे रहे लेकिन मैंने जब दोनों केसे की फाइल्स पढ़ी तो मुझे इसके अलावा भी कुछ समानताएं नजर आई जैसे कि सर निर्मला और कर्शिश दोनों फावड़े से मारे गये और फावड़ा उनके घर के बाए बेए अथा, और इधर काशिश का रेप हुआ और तुम्हारे केस में साधना का, और शायद दोनों केसे में रेप वार करने के बाद हुआ ब्यास हसा, अगर आप सज़ेस्ट कर रहे हैं चैनलों केसे में कॉत्खिल एक तो क्यामा दोनों कासी को is कएक साथ साथ करूं इस कोशीगाओं केस में मुख्य संदिक था कशिश का भाई निर्मला का बेटा सुधान्शू महतो देखो किसी रिपोर्टर ने बस एक पॉइंट उठाया है लेकिन मुझे लगता है सीरेसली इन्वेस्टिकेशन की जरुवत है जरूर कोई कनेक्शन बनेगा को स्टैडी करते हैं लेकिन किसी भी सश्वाइच्ट या निश्करश पर पहुंचने को जल्दवाजी नहीं करें शयाद ये निश्करश पर पहंचने के जल्दवाजी ही वमारी इंवेस्टीकेशन की सबसे बड़ी खामी रही है vehicle कि इन्वेस्टिगेशन ने मुझे ही जुई का कातिल मान लिया। दो साल जेल में रहा बिना बेल के। हर रोज बार-बार चलाता रहा कि मैं खोनी नहीं हूँ। ताल जेल में एज रहा बार चलाता रहा कि मुझे जुई पर आफर राव भावावाओक बार-बार बार रहा बार घ्ट के जुई हूँ। जाएब भावावाब पर अवराव टो साल जेल में जुई हुई प्रक्ते हैं हर क्रायम सिर्ट से कुछ छीज़ें जाहर तौर पर भरती है पीडित के एर्दिक्ित की छीखा से एक तस्वीर बनती है जिससे जुर्म के मुकसद का अंजाजा लगा जाता है फिर संदिक्तों के एक लिस्ट तायर की जाती है इस लिस्ट में उस संदिक्त का नाम सबसे उपर रखा जाता है जिसके खिलाफ ठोज सबूत मिलते हैं पर कभी कभी क्राइम सीजिन से बनने वाली महज एक तस्वीर ठोज सबूतों पर हावी हो जाती फिर मीडिया, समाज और दूसरे कई कोनों से कई आवाजें कुझने लगती जो उस एक तस्वीर को, उस एक संभावना को हकीकत का रंग देने में चूट जाती है इन मल्टिबल मुर्डर केसिस की श्रिंखला में हम पूरी तना चौग गए जब ये पता चला के इन केसिस में कातिल कौन है और उसका मकसद क्या था हम उस कातिल तक कैसे पहुंचे यह हम कल के एपिसोड में आपके सामने पेश करेंगे इस केस के शेश भाग में Crime Patrol सतर्क जाहें करेंगे करेंगे